आजकल हमारा खान पान बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, यानी हम वो सारी चीज़ें पसंद करते हैं जो टेस्ट में अच्छी होती है, भले ही उसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू हो या ना हो। यानी जो खाना आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा है वो आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, और ये ऑब्वियसली सही है क्योंकि स्वाद वाली चीज़ें हमें अच्छी लगने लगी हैं। ऐसे में ऐसा ख़राब डाइट लेने की वजह से हमारे शरीर के अंदर में बहुत सारे मिनरल्स, विटामिन्स कम हो जाते हैं। ऐसे में शरीर में बहुत सारी छोटी-छोटी समस्याएं आती हैं। आज की वीडियो में दोस्तों हम ऐसी ही समस्याओं के बारे में बात करने वाले हैं और उसको ठीक करने के लिए एकमात्र इंजेक्शन की बात करने वाले हैं जिसका यूज करके आप बिल्कुल ठीक हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों मैं हूं Neeraj rai और आपका स्वागत है Pharmahuts में, और आज हम बात करने वाले हैं छोटी-छोटी बीमारियों के बारे में और उसको ठीक करने के तरीके के बारे में। दोस्तों जब हमारे शरीर के अंदर मिनरल्स और विटामिन्स कम होते हैं तो ऐसे में हमारे बॉडी के अंदर में बहुत सारी समस्याएं आती हैं, जैसे कि हमें वीकनेस महसूस होती है या फिर चक्कर आता है, हम खड़े होते हैं तो चक्कर आता है, यानी वर्टिगो की समस्या होती है, या कई बार आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, आपके पूरे शरीर में दर्द होता है, खास करके कमर और गर्दन में दर्द होता है, या फिर आपके घुटनों में दर्द होता है, आपके पूरे ज्वाइंट्स जो आपके पूरे बॉडी में हैं वो दर्द होते हैं, लेकिन ध्यान रखें वो कमजोरी की वजह से अगर दर्द होते हैं। इसके अलावा दोस्तों ब्लड सर्कुलेशन खराब हो जाता है, तो ब्लड सर्कुलेशन खराब होने की वजह से आपके हाथों और पैरों के अगले भाग में झुंझुनाहट होना, सुन्नपन होना, टिंगलिंग होना, ये सारी जो छोटी-मोटी समस्याएं हैं ये आपको देखने में छोटी सी लगती हैं और कभी-कभी आपके शरीर के साथ में होती हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकती हैं अगर सही से इसका इलाज ना किया जाए। दोस्तों ये सारी छोटी-मोटी समस्याएं जो ओल्ड एज के लोग हैं, यानी कि जो 50 साल से ज़्यादा के लोग हैं, उनमें कॉमनली देखने को मिलती है। लेकिन आजकल जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारी डाइट बहुत ज़्यादा ख़राब है और आप मार्केट में चले जाइए, बस फास्ट फूड की दुकान पे आपको भीड़ लगी हुई मिल जाएगी, और ये सारे लोग जो खड़े हैं ये युवा जनरेशन होती है, यंग जनरेशन होती है, और यहाँ पर भी आपको ये सारी समस्या देखने को मिलती है। यानी कि यंग जनरेशन में जो मैंने आपको समस्याएं बताई वो देखने को मिलती हैं। शरीर कमज़ोर हो जाता है और आपको दर्द होता है पूरे शरीर में, शरीर का स्टेमिना खराब हो जाता है। तो ये सारी समस्याएं क्यों होती हैं? ये एक्चुअली होती है हमारे शरीर के अंदर में मेनली मिनरल्स की कमी की वजह से, विटामिन्स की कमी की वजह से, खास करके जो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स होता है वो आपके शरीर में जब कम हो जाता है तो ऐसी कंडीशन में आपको ये सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। वैसे तो विटामिन सी भी कम होता है, लेकिन विटामिन सी उतना, जैसे बी कॉम्प्लेक्स की अगर मैं बात करूं तो ये हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा पाया जाता है और इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है आपके न्यूरॉन्स को काम कराने के लिए, मसल्स को काम कराने के लिए, आपके ब्लड को सही से सर्कुलेट करने के लिए, और भी बहुत सारे कामों में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स रिस्पॉन्सिबल होता है। इस वजह से इसकी कमी ना होने देना एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि कई बार क्या है ना कि जो नॉन वेजिटेरियन वाले लोग होते हैं उनके अंदर तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी नहीं होती है, लेकिन वेजिटेरियन के लोगों में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी हो जाती है। तो ये सारे लक्षण आपको देखने को मिलते हैं। अब अगर युवा में ये सारे लक्षण देखने को मिलते हैं तो आपको कई बार सुनना पड़ता है, बहुत ज़्यादा सुनना पड़ता है। तो ये सब आपको ना सुनना पड़े, इसको ठीक कैसे करें? अगर आपको ये सारी समस्याएं आ रही हैं जो मैं आपको बता रहा हूं तो आपको क्या करना है? दोस्तों, अगर हमारे शरीर में ये सारी समस्याएं आ रही हैं तो तुरंत आपको आकलन करना है कि आप क्या खा रहे हैं और कितना खा रहे हैं और आपकी दिनचर्या क्या है, तो उसको ठीक करें। यानी कि सबसे पहले अपनी डाइट को ठीक करें। आप क्या कर रहे हैं, कुछ ऐसा तो नहीं कर रहे हैं जो आपको आपके शरीर को कमजोर कर रहा है, कुछ ऐसा तो नहीं खा रहे हैं जो आपके शरीर को कमजोर कर रहा है। यानी कि बाहर का जो जितना भी खाना खाते हैं उसको आप बंद कर दें, फास्ट फूड बंद कर दें, खाने पर विशेष ध्यान दें, भोजन जो आपका पौष्टिक भोजन है उस पर विशेष ध्यान दें, डाइट सही से ले। अगर इन सबसे सही नहीं होता है तो दोस्तों आप विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की टैबलेट्स ले सकते हैं। वो टैबलेट्स लेने पर भी अगर सही नहीं होता तो इस वीडियो में मैं एक इंजेक्शन की बात करने वाला हूं, उसको यूज करके आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे अगर आप उसे रेगुलर यूज करते हैं, जैसा मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों वो इंजेक्शन है Neurobion फोर्ट आरएफ इंजेक्शन, जो अभी मेरे पास है, कुछ इस तरह की पैकिंग में आता है और ये टू एम एल का एम्पुल होता है, दो एम एल का एम्पुल आता है और इसके दो एम एल के एम्पुल में आपको तीन चीज़ें मिलती हैं। वैसे तो होती चार चीज़ें हैं, जो अल्कोहल बेस में है तो मैं अल्कोहल आप याद रखिएगा। बाकी इसमें तीन चीज़ें मुख्य रूप से जो मेडिसिनल वैल्यू रखती हैं वो होती हैं, जिसमें है मीकोबालामीन एक हज़ार माइक्रोग्राम, पायरिडॉक्सिन हाइड्रोक्लोराइड हंड्रेड एम जी और इसमें होता है निकोटिनामाइड हंड्रेड एम जी। ये तीनों चीजें पाई जाती है। एक तरह से आप कह सकते हैं ये बी कॉम्प्लेक्स का इंजेक्शन होता है और ये इंजेक्शन अगर आप यूज करते हैं तो आपके शरीर के अंदर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स और विटामिन की जो मिनरल्स की कमी है वो पूरी होती है। दोस्तों ये इंजेक्शन क्यों दिया जाता है, तो जो भी लक्षण मैंने आपको बताया पहले वही लक्षण को काउंटर करने के लिए ये मेडिसिन दी जाती है, ये इंजेक्शन दिया जाता है। लेकिन ध्यान रखें, इंजेक्शन तब देते हैं जब डाइट और टैबलेट से आप सही नहीं होते हैं, यानी आपकी कंडीशन बहुत खराब होती है। तो ऐसे में ये इंजेक्शन यूज किया जा सकता है अगर आपके हाथ पैर में झुंझुनाहट होती है, हाथों पैरों में जलन होती है, आपके न्यूरॉन्स सही से काम नहीं करते हैं, आपको आपका हाथ पैर काम नहीं करता है, कभी-कभी आपको लगता है कि सुन्न हो गया है हाथ पैर, या फिर कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, गर्दन में दर्द होता है, पूरी बॉडी में दर्द होता है, तो ऐसी कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और भी जो वीकनेस की कंडीशन है उसमें भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। कई बार इसको लोग यूज़ करते हैं, फ़ायदा नहीं करती है। तो ये एक्चुअली क्या है कि आपको कमजोरी किसी दूसरे रीज़न की वजह से आ रही है जिसको जिसके बारे में आपको नहीं पता है, तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए, डायग्नोज कराना चाहिए, उसके बाद आपको समझना चाहिए आपको कमजोरी आ क्यों रही है। दूसरी बात, हम इंजेक्शन लगवाते हैं या दवा खाते हैं तो हमको सोचते हैं बस इसी से काम चल जाएगा भाई, लेकिन ऐसा नहीं होता है। इसके लिए आपको डाइट भी सही से लेनी पड़ेगी, ओके? तो डाइट भी सही। अब अगर इस इंजेक्शन के मैं डोज की दोस्तों बात करूं तो इसकी जो डोज होती है इसको आपको टेन मतलब दस इंजेक्शन आपको दिया जाता है और अल्टरनेट डे पे लगाया जाता है, यानी एक दिन छोड़ के आप इसे लगा सकते हैं। ध्यान रखें कि सेम टाइम पे लगाएं। अगर सुबह दस से ग्यारह बजे के बीच में लगा रहे हैं तो जो तीसरे दिन आप फिर दस से ग्यारह बजे के बीच में लगाएं तो ऐसे में रिजल्ट ज़्यादा अच्छा आता है।
बहुत सीवियर कंडीशन होती है तो पेशेंट को इसे पर डे यूज़ करने की सलाह दी जाती है। बाकी दोस्तों इसे आईएम और आईवी दोनों यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादातर आईएम यूज़ किया जाता है। बाकी अगर आईवी यूज़ कर रहे हैं तो इसे ड्रिप में मिला के, नॉर्मल सलाइन में मिला के इसको आप यूज़ कर सकते हैं। और ऐसे में ड्रिप के साथ में इसे घोल दिया जाता है और फिर ये स्लोली आपके बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है आईवी, लेकिन ज़्यादातर इसे आईएम दिया जाता है। एक चीज़ और यहाँ पे बता दें साइड इफेक्ट के बारे में, Neurobion forte injection अगर आप दे रहे हैं तो कौन-कौन से साइड इफेक्ट आ सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पे अगर आप आईएम इंजेक्शन दे रहे हैं तो ऐसे में आपको जो जहाँ पे इंजेक्शन साइट है वहाँ पे इरिटेशन हो सकती है। लंबे समय तक यूज करते हैं बिना डॉक्टर की सलाह के तो बहुत सारे साइड इफेक्ट आ सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर आपको समझ पाएगा ना कि आपको कितना चाहिए। आप जरूरत से ज़्यादा लेंगे तो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिलेगा। और ज़्यादा साइड इफेक्ट क्या होते हैं कि आपको नोजल वोमिटिंग आ सकती है, पेट में इरिटेशन हो सकती है, गैस की समस्या हो सकती है, ये सारी समस्या देखने को मिलती है। इसलिए कोशिश करें 10 से ज़्यादा टैबलेट कभी भी ना लगाएं और बिना डॉक्टर की सलाह के यूज़ ना करें। डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें क्योंकि वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, आपकी हेल्थ बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो कोई भी मेडिसिन इधर उधर से आप ऐसे ना ले लें, केवल जानकारी लेने के लिए आप सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन खुद अगर आप इंजेक्शन ले रहे हैं तो ध्यान रखें बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना लें। तो दोस्तों ये था छोटा सा वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया Neurobion forte injection के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास शेयर करिएगा। दोस्तों हमारा हेल्थ मुखिया चैनल जो आपको डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक मिल जाएगी, उसको जरूर सब्सक्राइब करिएगा। उस पर आपको डाइट, आयुर्वेदिक और भी बहुत सारे प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलेंगे, तो एक बार उसको देखिएगा जरूर, अच्छा लगेगा तो आप करिएगा। और हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।